नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। Pitra_Paksha के दौरान देवताओं की पूजा करें या ना करें? देखिए, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार Pitra_Paksha में पितृलोक के दरवाजे खुल जाते हैं और इस दौरान हमारे पूर्वज को याद किया जाता है। उनकी आत्मा की शांति, उनका आशीर्वाद पाने के लिए उनके निमित्त श्राद्ध करना बहुत पहले से, सदियों से चली आ रही परंपरा है और जिसे आज भी हम मानते हैं। Pitra_Paksha में 16 दिनों में कोई नई वस्तु जैसे मकान, वाहन, कपड़े खरीदना वर्जित माना जाता है और इस दौरान दान का विशेष महत्व है। 16 श्राद्ध में दान करने से पुरखे जो पूर्वज हैं वो प्रसन्न होते हैं और खुशहाली का आशीर्वाद देते हैं। तो कई सारी मान्यताएं हैं, लेकिन सवाल यह है कि Pitra_Paksha में देवी देवताओं की पूजा करना शुभ है या नहीं। देखिए, Pitra_Paksha में आप देवी देवताओं की पूजा कर सकते हैं क्योंकि सनातन धर्म में शास्त्रों में कहा गया है कि देवी देवताओं का स्थान सबसे उच्च है, ऊंचा है। इसमें पूजा पाठ बंद नहीं करना चाहिए। पितरदेव पृथ्वी पर वास करते हैं शास्त्र के अनुसार Pitra_Paksha में, तो पितरों की पूजा करना बहुत कल्याणकारी माना गया है। लेकिन देवी देवताओं की पूजा भी आप करेंगे क्योंकि ईश्वर से ऊंचा कोई नहीं है, इसलिए इनकी पूजा करें। अगर आपके घर में आपके पितरों की तस्वीर है तो उनको लेकर Pitra_Paksha में ही नहीं बल्कि भविष्य में भी कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि घर के मंदिर में कभी भी देवी देवताओं की तस्वीर के साथ पूर्वजों का या दिवंगत परिजनों की तस्वीर ना लगाएं। यदि आप ऐसा करते हैं तो घर में नकारात्मक ऊर्जा आ जाती है। पितरों की तस्वीर का मुख हमेशा घर में दक्षिण दिशा की तरफ रखें, ये सर्वोत्तम होता है। वास्तुशास्त्र की माने तो घर में पितरों की एक से अधिक तस्वीर नहीं होनी चाहिए। देवी देवताओं की पूजा किए बिना Pitra_Paksha में श्राद्ध, पिंडदान इत्यादि का फल नहीं मिलता। इसलिए Pitra_Paksha के दौरान सुबह सुबह स्नान करके पहले देवी देवताओं की पूजा करें, फिर पितृदेवों की पूजा करें। पितृदोष से छुटकारा पाने के लिए पीपल के पेड़ में जल डालें और अमावस्या के दिन भी Pitra_Paksha में आप पीपल में जल डाल सकते हैं। जल में अक्षत, दूध, काला तिल डालकर अर्पित करें। पितृदोष दूर करने के लिए पितरों की आत्मा की शांति के लिए तर्पण और श्राद्ध पिंडदान जरूर करें। दक्षिण दिशा में पितरों की तस्वीर लगाकर उनको रोज प्रणाम करें तो पितृदोष से राहत मिलती है। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।